नमस्कार दोस्तों, SLC Classes में आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत है। जैसे कि आप सभी साथियों को मैं बात करूं, साथियों आपको वीडियो के पीछे आपको कुछ थंबनेल भी दिख रहा है। Rajasthan Librarian Grade 3rd और ग्रेड सेकंड की जो अपकमिंग वैकेंसी आने वाली है 2024 में, जैसे कि आप सभी को पता है मुख्यमंत्री साहब ने साथियों जो 100 डेज का जो है कार्य दिया है शिक्षा विभाग को कि भैया 100 दिन के अंतर्गत जो है वैकेंसीज को भैया बताइए और इसका नोटिफिकेशन निकालिए, हम बात करें। और जिनको वित्त विभाग से या कार्मिक विभाग से स्वीकृति मिल चुकी है उनको जो है आपका उसका भी नोटिफिकेशन निकालिए, ठीक है। तो इन्हीं मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। साथ के साथ में जो मेनली जो आपका सबसे बड़ा रहता है सर, Qualification क्या रहेगी इसकी और एज क्या रहेगी और इसका फॉर्म कौन कौन भर सकता है, हम बात करें। इन सभी मुद्दों पर हम क्या करेंगे आज के इस वीडियो में चर्चा हम करने वाले हैं। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे Qualification ग्रेड सेकंड की और ग्रेड थर्ड की हम बात करें, ठीक है। Qualification में सबसे पहले हमारा चर्चा चलता है सर हमें कंप्यूटर लाइब्रेरी का कोई सर्टिफिकेट, कोई डिप्लोमा कुछ भी चाहिए क्या? आप चाहे से ग्रेड सेकंड की तैयारी करो, चाहे से ग्रेड थर्ड की तैयारी करो, इसमें ना तो आपको कंप्यूटर का सर्टिफिकेट की आवश्यकता है, ठीक है, अभी तक मैं बात करूं, और ना ही डिप्लोमा की आवश्यकता है अभी इस हाल फिलहाल में। यही साथियों जो है पिछली भर्ती 2022 की हम बात करें, ठीक है, 18 की हम बात करते हैं ग्रेड थर्ड की, या जो आरपीएससी ने जो सेकंड ग्रेड की वैकेंसी करवाई थी जो भाषा पुस्तकालय विभाग की थी, है ना, आपके शिक्षा विभाग के नहीं, तो उसमें भी जो है आपके कोई भी किसी प्रकार का Library Science के जो है जो आपका सेकंड ग्रेड का हो जाता है, या उसमें डिप्लोमा या कंप्यूटर की हम बात करें, सर्टिफिकेट की हम बात करें, कोई भी किसी प्रकार का नहीं मांगा गया कंप्यूटर में, ठीक है। तो पहली चीज तो कंप्यूटर का यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार का कंपलसरी नहीं है। देखिए ग्रेड थर्ड के साथियों में बात करूं, आप ग्रेड थर्ड का साथियों एग्जाम देने जा रहे हो, आप तैयारी करने जा रहे हो, तो सब, सबसे पहले हमें क्या Qualification की आवश्यकता है। आप साथियों ट्वेल्थ पास हो, ठीक है, आपके पास ट्वेल्थ पास होने चाहिए। आपने ग्रेजुएशन कर ली कोई बात नहीं, है ना। साथ के साथ में आपके पास सीएलआईएस होना चाहिए, आपके पास डीएलआईएस होना चाहिए, ठीक है, या आपके पास बीएलआईएस होना चाहिए, इन तीनों में से एक होना चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ ऑब्लिक लगा रहा हूं, इसका मतलब या, ठीक है। आपके पास इन तीनों में से कोई सा भी है। सर सीएलआई जो 6 मंथ का होता है ग्रेड थर्ड में, डीएलआईएस जो कि आपका साथियों diploma in library information science, BLIS bachelor in library and information science, इनमें से आपके पास कोई सा भी एक है, आप ग्रेड थर्ड के लिए एलिजिबल हो। आपने साथियों में बात करूं बीएलआईएस कर रखा आपने कईयों ने, ठीक है, ग्रेजुएशन बेस पर आपने क्या कर रखा है, बीएलआईएस आपने कर रखा है, तो भी साथियों आप एलिजिबल हो। ट्वेल्थ पास प्लस ग्रेजुएशन, या आपने साथियों ग्रेजुएशन बेस पर बीएलआईएस की है तो भी आप क्या हो, एलिजिबल हो। अब रहता है साथियों मुद्दा अपीयरिंग वाले, ठीक है। तो सर अपीयरिंग वाले फॉर्म भर सकते हैं क्या? हमने अभी अभी फॉर्म फिल किया है, ठीक है, और हमारा रिजल्ट नहीं आया है या फॉर्म फिल किया है, तो अपीयरिंग वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं, पहली चीज तो ये।
दूसरा साथियों में बात करूं, इसमें अपीयरिंग वाले का ये सिस्टम है कि आपने फॉर्म भर दिया, अभी नोटिफिकेशन निकला, आपने फॉर्म भरा, ठीक है, आपका फॉर्म भर जाएगा, अपीयरिंग में बात की। लेकिन जिस दिन एग्जाम हो रहा है, ठीक है, जैसे मैं बात करूं साथियों, इकतीस जनवरी को एग्जाम है आपका दो हज़ार चौबीस को, ठीक है, तो इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले, मतलब आपको तीस जनवरी तक आपका रिजल्ट आया हुआ होना चाहिए, आपके हाथ में आपका रिजल्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मार्कशीट नहीं आई, ठीक है, मार्कशीट नहीं आई कोई बात नहीं, लेकिन आपका जो बोर्ड है, जो आपकी यूनिवर्सिटी है, जो आपका जहां से आपने B L I S M L I S किया है, वो आपकी रिजल्ट डिक्लेयर कर देना चाहिए और उसमें आप पास होने चाहिए। ऐसे नहीं कि आपकी एक बेक रह गई तो भी फॉर्म भर सकते हैं, नहीं, ठीक है, तो फिर आप एलिजिबल नहीं हो, फॉर्म तो भर जाएगा अपीयरिंग में, ठीक है। तो आपका जैसे अब ऐसा है नहीं कि एग्जाम, देखो मोटा मोटा आपका थर्ड ग्रेड का एग्जाम है ना, लगभग आपकी जुलाई अगस्त तक होगा, तो जुलाई अगस्त तक आप अपना डिग्री डिप्लोमा कंप्लीट कर लीजिए। अभी फॉर्म भरा है तो भी आपका आराम से जो है एग्जाम हो जाएगा और उससे पहले रिजल्ट आपका आना चाहिए, हम बात करें, ठीक है। दूसरा, इसमें कंप्यूटर का डिप्लोमा की साथियों कोई भी किसी प्रकार का आवश्यकता नहीं है, कंप्यूटर सर्टिफिकेट की कोई आवश्यकता नहीं है, पहली चीज तो ये ध्यान रखना। अब बात करते हैं ग्रेड सेकंड की, हम बात करें किसकी हम बात करें साथियों, आपका ग्रेड सेकंड। देखिए ग्रेड सेकंड की हम बात करें, ग्रेड सेकंड में कुछ भी नहीं है साथियों, इसमें जो है हम बात करें आपके पास होनी चाहिए ग्रेजुएशन, पहली चीज तो हम बात करें। ट्वेल्थ पास वाले इसमें फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ट्वेल्थ पास वाले इसमें क्या नहीं कर सकते, फॉर्म नहीं भर सकते हैं। आप ग्रेजुएट होनी चाहिए। ग्रेजुएशन के साथ साथियों आपके Library Science में आपके पास डीएलआईएस या आपके पास क्या होनी चाहिए, बी होनी चाहिए, दोनों में से एक, ऐसा नहीं कि दोनों ही चाहिए, ठीक है। यहां पर जैसे मैंने ऑब्लिक लगाया तो इनमें से कोई एक चाहिए आपको, ऐसे ही यहां पर डीएलआईएस या बीएलआईएस दोनों में से आपके पास एक है तो आप एलिजिबल हो, दोनों कर रखिए तो भी आप एलिजिबल हो, ठीक है, पहली चीज तो ये। दूसरा, आप अपीयरिंग वाले फॉर्म भर सकते हैं क्या? बिल्कुल साथियों, अपीयरिंग वाले फॉर्म आपके भर सकते हैं और इसमें भी यही रहेगा आपका कि एग्जाम जब हो रहा है आपका, जैसे आपका सेकंड ग्रेड का एग्जाम हो रहा है इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को, तो आपका तीस जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले आपका रिजल्ट आया हुआ होना चाहिए, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी। इसमें कंप्यूटर की आपकी आवश्यकता है क्या साथियों? तो इसमें कोई भी किसी प्रकार का कंप्यूटर कोर्स की आवश्यकता नहीं है, पीजीडीसीए की आवश्यकता नहीं है, कोई सर्टिफिकेट आरएससीआईटी कुछ भी आवश्यकता नहीं है। जैसे हम साथियों बात करते हैं आपकी जो है DSSSB का एग्जाम दे रहे हो तो उसमें आपको पीजीडीसीए की आवश्यकता होती है, तो ऐसा यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार की आवश्यकता नहीं। तो ये आपके साथियों Qualification हो जाती है, कोई बिल्कुल बहुत यूं मान के चलो इसमें आप आराम से जो है अपीयरिंग के साथ एलिजिबल हो, आप चाहे से फॉर्म भर दिया है तो आप एलिजिबल हो, टेंशन ना लो। अब मेन मुद्दा रहता है साथियों हमारा Qualification का हमने कर लिया, अब रहती एज, ठीक है सर एज क्या रहेगी, एज क्या रहेगी, जो कि अभी हाल फिलहाल में बहुत चर्चा में चल रहा है कि सर एज का क्या है। देखिए एज की हम बात करते हैं, जो दो हज़ार बाईस का साथियों में बात करूं जो ग्रेड थर्ड का एग्जाम होता है उसका मैं नोटिफिकेशन लेकर आया हूं, उसी को हम क्या करेंगे आधार मानकर चलेंगे। लगभग हर वैकेंसी में यही रहता है आपका एज का क्राइटेरिया की हम बात करें, ठीक है। और ग्रेड सेकंड में हम बात करें तो भी ये लगभग यही क्राइटेरिया रहता है, ये मानकर आपको चलना है हम, है ना। देखो भाई, देखिए ये जो है आपके सामने है, इसका पीडीएफ का मैं स्क्रीनशॉट भी शेयर कर दूंगा, इस पेज का मैं बात करूं, जिससे कि आप भी क्या कर सकते हो, आसानी से इसको देख सकते हो, रीडिंग कर सकते हो। हम बात करें क्या रहने वाला है। देखिए आयु की हम बात करें, है ना, आयु जो है 1 जनवरी 2023, जो कि आपके 2022 वाले की मैं बात कर रहा हूं, अब इसमें आएगा 1 जनवरी 2024 आपको देखने के लिए मिलेगा, टेंशन ना लो। 1 जनवरी 2023 को साथियों आपके 18 वर्ष की आयु कंप्लीट होनी चाहिए, पहली चीज तो, ठीक है। मतलब सीधी सी बात है, आप जो है आपकी 18 वर्ष आयु कंप्लीट होनी चाहिए तो आप एलिजिबल हो गई, ठीक है। प्राप्त कर चुका हो तथा 40 वर्ष का नहीं हुआ, मतलब आपकी लास्ट एज जो है ना मैक्सिमम की हम बात करें 40 ईयर्स है, जो कि आपको देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है, ठीक है। परंतु जिस भर्ती वर्ष विशेष में सीधी भर्ती के पदों के लिए भर्ती नहीं हुआ और यदि कोई आवेदक उस वर्ष की भर्ती में आयु की दृष्टि से पात्र था तो उस आयु की दृष्टि से पात्र माना जाएगा, किंतु यह छूट जो है 3 वर्ष से अधिक नहीं होगी, जो कि कोरोना काल में चल रही थी। तो अभी जो हाल फिलहाल में मान के चलो कि आप जनरल के कैंडिडेट हो, है ना, मेल की बात कर रहा हूं, तो आप 40 ईयर्स तक आप फॉर्म भर सकते हो, हम बात करें, ठीक है भाई। दूसरा हम बात करें अधिकतम आयु सीमा की हम बात करें, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुषों की हम बात करें, अभ्यर्थियों को राजस्थान के मूल निवासी है तो मामले में 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। राजस्थान के जो है मामले में है तो उनको कितनी वर्ष की छूट दी जाएगी, 5 वर्ष की, ठीक है। आपकी S T, S C, O B C हम बात करें, अन्य पिछड़ा वर्ग, ठीक है, हम बात करें, इन सभी को जो है जनरल को छोड़कर आप सभी को भैया 5 वर्ष की यहाँ पर छूट है। लेकिन जो आउट ऑफ स्टेट वाले हैं, आउट ऑफ स्टेट वाले हैं उनके लिए जो है ना ये 40 वर्ष ही रहेगी, चाहे से मेल हो, चाहे से महिला हो, चाहे से आपकी हम बात करें मेल हो, पुरुष हम बात करें, महिला और पुरुष की हम बात करें, दोनों के लिए जो है आउट ऑफ स्टेट वाले की बात कर रहा हूं, उनके लिए रहेगी 40 ईयर्स, ठीक है भाई। सामान्य वर्ग की महिला है, अभ्यर्थियों के मामले में 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। अब सामान्य वर्ग की महिला के साथ साथ हम साथियों बात ओबीसी, एसटी, एससी जो भी है जितनी, उन सभी महिलाओं को 5 वर्ष की और छूट दी जाएगी। मतलब 40 वर्ष तो है ही है, प्लस 5 वर्ष और हो गए, 45 वर्ष तक आप फॉर्म भर सकते हो आराम से, ठीक है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाएं अभ्यर्थियों को राजस्थान की मूल निवासी है तो मामले में 10 वर्ष की छुट्टी है। लो भैया, मतलब 50 वर्ष, मैं कह रहा था 5 वर्ष, 50 वर्ष हो गई।
अगर सामान्य वर्ग की महिला है उसको 5 वर्ष 45 वर्ष तक फॉर्म भर सकते हैं। और भैया हम बात करें अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिला अभ्यर्थियों को राजस्थान की मूल निवासी है तो कितने वर्ष की छूट मिलेगी? 10 वर्ष की छूट मिलेगी। 50 वर्ष तक फॉर्म भर सकते हो भैया, तैयारी आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो ये अधिकतम आयु सीमा आपको देखने के लिए मिल जाती है, हम बात करें, ठीक है। तो ये मोटा मोटा आपके साथियों मैंने आपको कंप्लीटली इसके बारे में आपको बता दिया। तो एज वाला भी क्लियर हो गया। जनरल वाले जो, जो है स्टूडेंट है, विद्यार्थी है, जो मेल है 40 इयर्स तक, आपकी फीमेल है जनरल में 45 इयर्स तक, ठीक है। हम बात करें आपकी एसटी, हम बात करें एसटी, एस अनुसूचित जनजाति, जन आपकी है ना जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाएं हैं, उनको 10 वर्ष मतलब 40 प्लस 10, ठीक है। पुरुष है तो भैया उनको 40 प्लस 5 वर्ष की आपको छूट मिलने वाली है। तो आराम से हम बात करें आप फॉर्म भर सकते हो आसानी से, हम बात करें, ठीक है। अपेयरिंग वाले फॉर्म भर सकते हैं, हम बात करें, ठीक है भाई। आपका अपीयरिंग है तो फॉर्म भर जाएगा। मैंने एज का मैंने आपको बता दिया है। अभी वैकेंसी जो है साथियों बहुत जल्द आपको देखने के लिए मिलेगी, टेंशन ना लो, ऐसे नहीं कि वैकेंसी आपको मिलने वाली नहीं है, है ना। बहुत जल्द आपको ये वैकेंसी मिलेगी। आप तैयारी करना अभी से स्टार्ट कर दीजिए। अभी से आप तैयारी स्टार्ट करोगे तब जाकर साथियों हम जो है उस लेवल पर हम पहुंच पाएंगे। अब मोटा मोटा साथियों में बात करूं कि भैया एग्जाम सर ये एग्जाम कब तक हो जाएगा, तो एग्जाम जो है मानकर चलो आपके जुलाई अगस्त तक आपका एग्जाम होगा। वैकेंसी जो है बहुत जल्द आपको देखने के लिए मिलेगी। तैयारी से अभी से स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। कहते हैं कि तूफान आने से पहले जो तैयारियां प्रारंभ करते हैं वही इतिहास रचते हैं, इतिहास गवाह है। मंजिल आपके सामने है, उस मंजिल पर पहुंचने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स आपको लगाने होंगे। आपने बहुत सारे एग्जाम दिए हैं, बहुत सारे आपने तैयारी की, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम्स में हमें असफलता ही मिलती है, हम बात करें, ठीक है। इस एग्जाम में सफल होना है तो हमें पहले से तैयारी करना होगा, ठीक है। किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन निकालने के लिए लगभग कम से कम छह महीने की तैयारी चाहिए। मैं लगभग साथियों 2017-18 से पढ़ा रहा हूँ और Library Science के बहुत सारे एग्जाम जो है मेरे सामने से निकले हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स का सिलेक्शन भी हुआ है, ठीक है। उनका एक ही आता है कि सर हमने जो है तैयारी की, वो वैकेंसी का इंतजार नहीं किया, हम पहले से लग गए। पहली चीज तो ये। दूसरा, हमने जो सोर्स अपनाया उस सोर्स को हमने उस पर फेथ किया, हमने उस पर विश्वास किया, ठीक है। आप जहां जिस सोर्स पर से पढ़ रहे हो, जिस टीचर से पढ़ रहे हो, जहां से पढ़ रहे हो साथियों, उस पर आपको विश्वास रखना। ऐसा नहीं कि आपने 10 किताब इकट्ठी कर ली, 10 किताब पढ़ रहे हो। इससे अच्छा है एक किताब को जो है ना 10 बार रिविजन कर लो हम, ठीक है, उसके बाद हम नेक्स्ट पर हम जाएंगे। तो एक चीज हमें साथियों जो है, आप जो भी तैयारी कर रहे हो, हम बात करें, हमें लिमिटेड सोर्स अपनाना है, ठीक है। देखो लिमिटेड सोर्स का मतलब आज के समय में साथियों हमें जो है ना एक स्मार्ट स्टडी करनी है, ठीक है। और स्मार्ट स्टडी करके हम साथियों जो सिलेक्शन तक पहुंचते हैं। घर बैठे जो है ना आजकल साथियों बहुत सारे स्टूडेंट सिलेक्शन निकाल रहे हैं। ऐसा नहीं कि ऑफलाइन तक आना पड़ेगा, फिर भाई आप लाइब्रेरी ज्वाइन कीजिए, आपके आसपास बहुत सारे लाइब्रेरीज होगी, ज्वाइन कीजिए और सुबह से शाम तक वहां पर बैठकर पढ़ाई कीजिए, क्या दिक्कत है, ठीक है। आजकल आपके मोबाइल में जो हर कंटेंट अवेलेबल है, आप जिस कोचिंग से पढ़ना चाहोगे वहां ऑनलाइन क्लासेस मिल जाएगी और बहुत कम फीस में आपको, है ना। यहाँ ऑफलाइन में आओगे तो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करना होगा, बहुत बड़ा पैसा यहाँ लगाना होगा, ऑफलाइन फीस, रहने का, खाने का, पीने का, पीजी का, और बहुत सारे हम बात करी, ऑफलाइन की फीस बहुत ज़्यादा होती है। ऑनलाइन में साथियों बहुत नाममात्र की फीस में आपको घर बैठे जो है ना वो कंटेंट मिल जाएगा जो कि आप ऑफलाइन में आकर यहाँ पर एक लाख रुपए खर्च करके जाती, जो आपको दो हज़ार पच्चीस सौ रुपये मिल जाएगा, ठीक है। तो जो जहां से आप जिस भी कोर्स आपने ज्वाइन किया है, आप पहली बार तैयारी करो तो वो आपका लिमिटेड कोर्स है, लिमिटेड सोर्सेज है भाई। उस लिमिटेड सोर्सेज को साथियों पढ़ना स्टार्ट कीजिए, है ना। लिमिटेड सोर्सेज का मतलब भाई ये मेरे पास कोर्स है, मैंने ज्वाइन कर लिया है, ये मैंने बुक्स ले ली है, अब इस पर जो है ना मैं मेरे को पढ़ना है, है ना। ऐसा नहीं कोई फ्रेंड मिला और उसके बाद में भाई ये पढ़ना है, भाई वो भी लिया, उसकी पढ़ना है, उसकी भी लिया है, उसकी पढ़ना है, उसकी भी लिया है, और पढ़ने के लिए भाई एक किताब कंप्लीट नहीं हो रही। तो हमें साथियों जो है पहली चीज तो इस सोर्स को अपनाना है, इसको खोजो, ढूंढो, जिस टीचर का आपको समझ में आ रहा है, जिसका आपको समझ में आ रहा है उससे पढ़ो भाई, लेकिन पढ़ना है तभी जाकर जो है सिलेक्शन होगा। ये रेखाएं जो है, किस्मत जो है, डेस्टिनी जो है, ये भी मेहनत के साथ मिलती है, बिना मेहनत नहीं मिलती है, है ना। ये चीज आपको ध्यान रखनी, ठीक है आपको। तो ये साथियों हो जाता है कोर्सेज के, है ना, जो भी आपको कोर्सेज अपनाना है, जो भी हम बात करें कोर्सेज की मैं बात करूं साथियों, अगर आप यहां से तैयारी कर रहे हो, ग्रेड थर्ड की मैं बात करूं या ग्रेड सेकंड की हम बात करते हैं, ग्रेड थर्ड और ग्रेड सेकंड की हम बात करें, देखिए दोनों जो है बैचेज लाइव बैचेज चल रहे हैं, LIVE classes, LIVE क्लास में जब पढ़ते हो तो आपको नोट्स बनवाया जाता है साथ के साथ में, ठीक है, LIVE classes होगी। आप लाइव क्लास ज्वाइन नहीं कर पाते हो तो आपको साथियों रिकॉर्ड क्लास मिल जाती है। हम बात करें रिकॉर्ड क्लास के साथ साथ साथियों आपको जो है जब पढ़ रहे हो तो आपको नोट्स आपको बनवाया जाता है और ये नोट्स यूनिट वाइज होते हैं, ठीक है। आपने नोट्स बना लिया, एक क्लास आपने पढ़ी, आप उसका रिवीजन करके आइए नेक्स्ट डे क्लास में। सबसे मेन चीज है रिवीजन। रिवीजन करके आ रहे हो आप, टाइम टू टाइम यूं मान के चलो आधा कंसेप्ट यहीं पर क्लियर हो गया, ठीक है। नोट्स आप साथ के साथ में जैसे ही आपके साथ यूनिट कंप्लीट होती है तो यूनिट वाइज हम टेस्ट आपको करवाते हैं यहाँ पर, ठीक है। यूनिट वाइज टेस्ट आपको करवाते हैं और बहुत सारे यूनिट वाइज टेस्ट अपलोड भी करवा जो है प्रोवाइड करवाते हैं। हम बात जैसे यूनिट कंप्लीट होती है मैं आपको टेस्ट देता हूँ, भैया टेस्ट ये आपके सामने है, आप टेस्ट देना स्टार्ट कीजिए। टेस्ट से क्या होता है, एक तो कॉन्फिडेंस आता है, दूसरा जो हमने गलतियां की है, जो हमका टॉपिक हमारा वीक है, हम समझते हैं कि एक टॉपिक तो क्लियर है, ठीक है, वो टॉपिक उस टॉपिक हमारे सामने निकल कर आता है, ठीक है भाई। साथ के साथ में इसके अलावा साथियों बात करें आपको एग्जाम पैटर्न टेस्ट भी यहाँ पर मिलता है, जैसे हम बात करें।
ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा साथियों आपकी जो है बुक्स हम बात करें, आप बुक्स मंगवा सकते हो, हम बात करें, ठीक है, पाँच बुक्स आती है, पाँचों बुक्स आप मंगवा सकते हो, ठीक है, ये हो जाता है। इसके अलावा साथियों जो है आपको PYQ questions मिलते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको मिलते हैं कंप्लीटली हम बात करें, इस पर आप एनालिसिस कर सकते हो। ये जो है हम बात करें साथियों, ये पूरा आपका लिमिटेड सोर्सेज हो जाता है, ठीक है। क्लासेज होगी, वीडियो क्लासेज लाइव होगी, रिकॉर्ड होगी, नोट्स आपने बना लिया, यूनिट वाइज टेस्ट आपने दे रहे हैं आप, एग्जाम पैटर्न टेस्ट आप दे रहे हो। आपके साथियों मैं बात करूँ, इसके साथ साथ बुक्स आपकी हो जाती है, ठीक है, कंप्लीट हम बात करें बुक्स जो है आपके हम बात करें, पाँच बुक्स आपको देखने के लिए मिल जाती है, जो कि फाइव बुक्स है, पाँचों बुक्स मंगवा ली, इनको टाइम टू टाइम रिवीजन दे रही हूँ। बूस्टर बुक मंगवा ली सेवन थाउजेंड वाले क्वेश्चंस, उससे प्रैक्टिस क्वेश्चंस कर रहे हो हम बात करें। PYQ क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, मेनली ये बहुत बेहतरीन है। हमें साथियों जितने भी पहले एग्जाम हो चुके हैं उन पेपर को निकालिए, उन पर एनालिसिस कीजिए, किस टॉपिक से अधिक क्वेश्चंस आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, किस लेवल के आ रहे हैं। KVS का हुआ तो KVS में कहाँ से क्वेश्चंस आए, NVS का हुआ तो NVS में, ईएमआरएस का हुआ तो ईएमआरएस में, ठीक है। एनालिसिस करोगे आप, खुद बैठकर करोगे तो मजा आएगा। जब हम, मैं आपको पढ़ाऊँगा, जब आपको क्लासेस, तो मैं एनालिसिस करके ही क्लास में आता हूँ, ठीक है, कि इस टॉपिक से भैया पिछली बार एग्जाम में इस, इस लेवल से आए और ये बहुत हॉट टॉपिक है, यहाँ से जो है अधिक क्वेश्चन आते हैं, तो पूरा एनालिसिस के साथ ही मैं चलता हूँ। अगर आप साथ में, अब मैंने एनालिसिस किया है, आप साथ के साथ में आप भी एनालिसिस करके आ रहे हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का हम बात करूँ तो और मजा आएगा आपको। तो एनालिसिस कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूरे निकालिए आप, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा आपको कोर्सेज मिल जाता है। बुक्स के अलावा बुक्स आपको अलग से परचेज करनी होती है, ठीक है, पूरा का पूरा आपको मिल जाता है, ये आपको एक जगह। अब इस मैटर को आपने, एक ही मैटर को आपने दस टाइम आपने रिवीजन कर लिया तो ये मान के चलो भैया आपका जो है ना, जो ये सोर्स है ये आपका परफेक्ट हो गया। एवरी एग्जाम का कहता हूं कि मैं लगभग जो है आपको पचासी परसेंट जो है ना यहां से मिल जाएगा, यहां से आपको आसानी से। अगर आपको पिचासी परसेंट मिल रहा है तो आप पिचासी परसेंट आप इसको करके आ रहे हो तो भैया आप जो है ये मान के चलो पहले ही आप सेलेक्टेड हो। अभी एमआरएस में भी यही हुआ है, मैं कह रहा था पढ़ लो इनको, ये सोर्स है, इसको पढ़ लो, आप स्टडी करो, रिवीजन करो, ठीक है, टेन टाइम्स करो इसको, मतलब ये मान के चलो आपने बहुत सारे एग्जाम दिए हैं, इस पर फेथ करके आप देख कर आओ आप, ठीक है। और मैंने प्रूफ के साथ ये जो है ना यूट्यूब पर वीडियो भी डाला, फिर बोलते हैं कई जो है ना ऐसे थोड़ी होता है, मेरे को ऐसे ही होता है भाई, जब पढ़ते हैं, जब आप फेथ करके चलोगे आप सोर्सेज पर, तब ऐसे ही होता है और ऐसे ही मिलेंगे, ठीक है। बाकी के साथियों, अब सर आप बोलोगे सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बुक, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बुक जो है बहुत जल्द आपको मिल जाएगी, ये भी मार्केट हम जो है लेकर आ रहे हैं, जो कि एप्लीकेशन से ही आपको मिलेगी। बुक्स जो है मार्केट में नहीं मिलेगी एप्लीकेशन पर, ठीक है। बाकी का साथियों मैं बात करूं, न्यू ईयर पर जो है ऑफर है, ये तीन जनवरी तक आपका चल रहा था, जो कि आज लास्ट डे है, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। आपका थर्ड ग्रेड का हम बात करें साथियों, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड का ज्वाइन करते हो, थर्ड ग्रेड का पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, इस बैच का नाम मिशन Librarian बैच है।
थर्ड ग्रेड का केवल सब्जेक्ट का ज्वाइन कर रहे हो जिसका अलग से बैच है, ठीक है। सेकंड ग्रेड में साथियों पेपर सेकंड केवल ज्वाइन कर रहे हो जो Library Science है, द्रोणाचार्य बैच है। पेपर फर्स्ट और सेकंड ज्वाइन कर रहे हो सेकंड ग्रेड का, तो उस बैच का नाम है रणभूमि, तो आप जाकर वहां पर ज्वाइन कर सकते हो बात कर, ठीक है। बाकी का साथियों मैंने एज क्लियर कर ही दी है, आपका जो है Qualification कर, क्लियर कर ही दिया है, तो आप एलिजिबल हो तो आप तैयारी करना स्टार्ट कीजिए अभी से। भाई काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, अब करे सो बार, ठीक है। तो भैया ऐसे नहीं कि कल कल, देखो कल आता भी नहीं है, ऐसा कौन सा दिन है जो आता ही नहीं है, कल नहीं आता है ना, तो कल कभी आएगा नहीं। तो इससे अच्छा है हमें जो है आज से स्टडी करनी है और आप प्लान कीजिए, है ना, प्लानिंग करके साथियों स्टडी करोगे तब और मजा आएगा। तो मिलेंगे साथियों अगले सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।